डिजिटल इंडिया में भारतिय डाक हुआ एडवांस अब डाक पे एप से बेजे पैसे और करेबिल का बुपतान नई दिल ली डाक विभाग भारतिय डाक और भारतिय डाक भुपताग बैंक आई पीपीवी के उप्भोगता अब डाक पे के जरिये बैंकिंग सेवाओं का परिचालग कर सकते हैं संचार एवं सूचना प्रोध्योगी की मंत्री रवी शंकर प्रसाद ने मंगलवार को इसेप की शुरूआत की डाक पे देश भर में भारतिय डाक और आई पीपी भी द्वारा डाक नेट्वर्क के जरिये प्रदान की जाने वाली डिजिटल वितर और बैंकिंग सेवाओं उपलब्द कराएगा पैसे भेजना और बिल भुपतान हूँ आसान डाक पे कई तरह की सेवाओं यानी पैसा भेजने क्यों आर कोर्ड को स्क्याइन करने सेवाओं के लिए तथा दुकानों पर डिजिटल तरीके से भुपतान करने में मदद करेगा इसके अलावा यह ग्रहकों को देश में किसी भी बैंकिंग सेवाओं भी उपलब्द कराएगा प्रसाद ने इस एप का शुभारम करते हुए कहा कि डागते से भारतिय डाग की विरासत और सम्रिद होगी जो आज देश के सभी परिवारों तक पहुँचने वाली है जानिये शेयर बजार से हुई कमाई पर कैसे लगता है टैक्स और भरना होता है कौन सा हिटर फॉर्म उन्होंने कहा यह एक नवोनमेशी सेवा है जो सिर्फ बैंकिंग सेवाओं और डाग उतपादों तक ओनलाइन पहुँची उपलब्द नहीं कराती है बलकि यह एक विशिष्ट उफधारणा है जिसमें कोई ओर्डर देकर डाग वित्तिय सेवाओं को अपने घर के दिर्वाजे पर पासकता है डाग सचेव और आईपीपीबी बोर्ड के चेर्मेन प्रदिप्ता कुमार बिसौई ने कहा कि डाग पे एक सुगम भूताग जमाधन पेश करता है इसके जरिये गाहक सभी बैंकिंग और भुपतान उत्पाद और सेवाओं के जरिये या डाकिये की सहाईता से हासिल कर सकते है